मूवी में साउथ अफ्रीका में शिकारियों का एक ग्रुप शेरों के झुंड का पीछा करने का फैसला करता है। उन्होंने एक मरे हुए ज़ेबरा को लालच के रूप में लेकर एक जाल बिछाते हैं। अधिकतर शेर मारे जाते हैं, लेकिन एक सबसे बड़ा मेल शेर को भाग जाता है। शिकारियों का लीडर अपने तीन आदमियों को एक ऑप्शन देता है, मेल शेर को ढूंढो और मार डालो या वे खुद मारे जाएंगे। शिकारी शेर का पता लगाने के लिए सवाना में जाते हैं, लेकिन उन्हें अनएक्सपेक्टेड खतरों का सामना करना पड़ता है। उनमें से एक गायब हो जाता है और जैसे ही बाकी दो भागने की कोशिश करते हैं, उन पर हमला कर दिया जाता है। जिस नर शेर का वो पीछा कर रहे थे वो उनमें से एक को मार देता है। बचा हुआ शिकारी जंगली शेरों के लिए बनाए गए जाल में फंस जाता है और सोचता है कि वह मरने वाला है, लेकिन जिस शेर को वो ढूंढ रहे थे वो उस पर कूद पड़ता है। अगले सीन में डॉक्टर नेट सैमुअल्स दिखाई देता है, वो व्यक्ति जिसने अपनी पत्नी को खो दिया था। वह अपनी बेटियों मेरेडिथ और नोरा को साउथ अफ्रीका के मोपानी रिजर्व में अपनी स्वर्गीय पत्नी के होमटाउन ले जाता है। वे एक प्लेन से यात्रा करते हैं जो नेट के लिए यादें ताज़ा कर देती है, क्योंकि वह पहले अपनी पत्नी के साथ रिजर्व में गया था। जब वो पहुंचते हैं तो मार्टिन बैटल, एक बायोलॉजिस्ट और नैट के लंबे समय का दोस्त, उनका स्वागत करता है। मार्टिन मेरेडिथ और नोरा को देखकर खुश होता है और उन्हें उस गांव में ले जाता है जहां नैट की स्वर्गीय पत्नी पली बड़ी थी। वो उन्हें अफ्रीका की सुंदरता के बारे में कहानियां सुनाता है और कैसे उसने नैट और उसकी पत्नी का परिचय कराया, जिससे उनकी शादी हुई और उनकी बेटियों का जन्म हुआ। एक लंबी यात्रा के बाद वे मार्टिन के घर पहुंचते हैं जहां नैट और उनकी बेटियां अपनी छुट्टियां बिताएंगे। हालांकि मेरेडिथ और नोरा ये देखकर निराश होते हैं कि कोई वाईफाई या केबल नहीं है। उनकी शुरुआती नाखुशी के बावजूद नेट उन्हें इसे जंगल में एक एक्साइटिंग एडवेंचर के मौके के रूप में देखने के लिए एनकरेज करता है। घर में घूमते हुए नेट अपनी बेटियों को उनकी मां की कुछ तस्वीरें दिखाता है, जिसमें एक पेड़ के नीचे उसकी एक स्पेशल तस्वीर भी होती है जो उस पर गहरा असर डालती है। डिनर के दौरान टेंशन तब बढ़ जाती है जब मेरेडिथ नेट से अपनी मां के फोटोग्राफी करियर का सपोर्ट नहीं करने के बारे में बात करती है, खासकर कैंसर से लड़ाई के दौरान। नेट अपने नजरिए को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन मेरेडिथ के गुस्से और फ्रस्ट्रेशन के कारण वो और नोरा टेबल से हट जाते हैं। नेट मार्टिन को अपने रहस्य बताता है कि उसे अपने परिवार के साथ पर्याप्त समय न बिताने का मलाल है। मार्टिन उसे अपनी बेटियों के साथ अपने इमोशनल कनेक्शन को फिर से बनाने पर काम करने की एडवाइस देता है। अगले दिन मार्टिन अपनी बेटियों मेरेडिथ और नोरा के साथ नाथन को लेकर अफ्रीका में मोपानी रिजर्व के रिस्ट्रिक्टेड हिस्सों के लिए एक रोमांचक अभियान पर निकल पड़ता है। उनका एडवेंचर रास्ते में बहुत सारे जंगली जानवरों का सामना करते हुए मार्टिन द्वारा अफ्रीकी सवाना की बेहतरीन सुंदरता को दिखाने के साथ शुरू होता है।
अपनी जर्नी के दौरान मार्टिन एक सुनसान स्कूल हाउस में रुकने का प्लान बनता है जो मूल रूप से माइनर्स के बच्चों के लिए बनाया गया था, जो अब रिसोर्सेज की कमी के कारण बंद कर दिया गया है। आसपास की खोज करते समय उनकी मुलाकात बंजी से होती है, जो एक नेचर रिजर्व ऑफिसर है जिस पर उस एरिया में शेरों की गतिविधियों की निगरानी की जिम्मेदारी है। बंजी एक शेरनी और उसके दो नर साथियों को जंगल में स्वतंत्र रूप से घूमते हुए देखता है। शेर की दहाड़ मेरेडिथ और नोरा को चौंका देती है, लेकिन मार्टिन तुरंत उनके डर को शांत कर देता है। मार्टिन के दो नर शेर, जिन्हें उसने बचपन से पाला और जंगल में छोड़ दिया, उसे देखकर अपना प्यार दिखाते हुए खुशी से उसकी ओर दौड़ पड़े। हालांकि शेरनी एक पैर घायल होने के कारण परेशान दिखाई देती है। तुरंत एक्शन लेते हुए मार्टिन शेरनी की चोट का इलाज करने के लिए एक वेटरनरी डॉक्टर से कांटेक्ट करता है। डॉक्टर का इंतजार करते हुए वह जंगल में जानवरों और यहाँ तक कि शेरों को निशाना बनाकर बढ़ती अवैध हंटिंग एक्टिविटीज के बारे में चौंकाने वाली जानकारी शेयर करता है। नोरा बताती है कि उसने एंटी इलीगल हंटिंग एक्टिविटीज के बारे में सुना है जो न केवल इलीगल हंटिंग को रोकती हैं बल्कि शिकारियों को पकड़ती भी हैं। मार्टिन वाइल्डलाइफ और नेचर रिजर्व की सुरक्षा में इन यूनिट्स की इफेक्टिवनेस को मानता है। अपने अभियान को जारी रखते हुए वे सोंगा कम्युनिटी से होकर गुजरते हैं, जहां मार्टिन हाल की इलीगल हंटिंग की घटनाओं के बारे में जानकारी इकट्ठा करने की उम्मीद में कुछ निवासियों के साथ बातचीत करने के लिए रुकता है। उन्हें हैरानी होती है कि कम्युनिटी डरावनी और सुनसान दिखाई देती है। जैसे ही वे मवेशियों के बाड़े के पास पहुंचते हैं, उन्हें एक भयानक दृश्य दिखाई देता है, पंजों के घावों वाले मरे हुए लोग जो शेर के हमले का संकेत देते हैं। पास की पहाड़ियों की वजह से रेडियो सिग्नलों में रुकावट के कारण उन्हें इस घटना की रिपोर्ट करने में परेशानी होती है। नेट मार्टिन की मदद करने का फैसला करता है। अपनी बेटियों को कार में रहने का निर्देश देते हुए वह सोंगा कम्युनिटी के म्यूटेंट डे नाम के एक घायल व्यक्ति की देखभाल करता है, जो एक झाड़ी के पीछे से निकलता है। नेट की कोशिशों के बावजूद म्यूटेंट डे चोटों के कारण दम तोड़ देता है। इस बीच मार्टिन आगे की जांच करने के लिए पास के जंगल में चला जाता है। झील के किनारे पहुंचने पर मार्टिन को शेर के पैरों के निशान मिलते हैं। अचानक एक मेल शेर पेड़ों से निकलता है, जिससे मार्टिन को खुद को बचाने के लिए गोली चलाकर जानवर को रोकने की कोशिश करता है। कार में नेट और उसकी बेटियां म्यूटेंट डे की ओर जा रहे थे, तभी उन्होंने जंगल से गोलियों की आवाजें सुनाई देती हैं। मार्टिन की सुरक्षा के लिए चिंतित नेट जल्दी से जंगल की ओर चला जाता है और शेर उसका पीछा करना शुरू कर देता है। शेर के हमले से बाल बाल बचकर नेट कार की ओर वापस दौड़ता है। आगे बढ़ता हुआ शेर कार के हुड पर चढ़ जाता है, लगभग नेट को बाहर खींच लेता है, लेकिन मेरेडिथ बहादुरी से कार स्टार्ट कर देती है और उसे शेर की पकड़ से छुड़ाते हुए एक पेड़ से टकरा देती है।
भयानक लड़ाई के बाद नेट अपनी बेटियों की सुरक्षा सुनिश्चित करता है और मेरिडिथ को शांत करने की कोशिश करता है। बाद में मार्टिन वॉकी टॉकी से नेट से कांटेक्ट करता है और उसे दूर रहने की चेतावनी देता है। शेर दूसरों को लुभाने के लिए मार्टिन को चारे के रूप में इस्तेमाल कर रहा है। घायल होकर और झील के बीच में एक पेड़ के नीचे लेटे हुए मार्टिन अपने पैरों से खून बहने से रोकने की कोशिश करता है। वह नेट को सुरक्षित रहने के लिए कार में रहने की सलाह देता है और उसे आश्वस्त करता है कि चिंता की कोई बात नहीं है। अनफॉर्चुनेटली रेडियो की रेंज लिमिटेड होती है, जिससे वो किसी मदद नहीं मांग पाते हैं। मार्टिन को बचाने के लिए दृढ़ संकल्पित नेट ने अपनी बेटियों की सहायता से एक ट्रैंक्विलाइजर राइफल बनाने का फैसला करता है। वॉकी टॉकी से नेट ने मार्टिन से कहता है कि अगर शेर झील से चला गया है तो वह अपनी पोजीशन बताए क्योंकि वह उसकी मदद के लिए आ रहा है। मार्टिन नेट को सावधान रहने और शेर के होने के किसी भी संकेत पर नजर रखने को कहता है। इसमें ये देखना है कि दूसरे जानवर कैसे चलते हैं या एनवायरनमेंट में अचानक कोई बदलाव होता है या नहीं। मार्टिन नेट को शेर की लोकेशन के बारे में चेतावनी देता है, लेकिन नेट मेरेडिथ को उसे बचाने के लिए जाने से रोकने की कोशिश करता है। हालांकि वो मार्टिन की मदद करने के लिए डिटरमाइंड थी। जब मेरेडिथ हंटर टॉवर पर पहुंची तो दुष्ट शेर अचानक आ जाता है और उसका पीछा करना शुरू कर देता है। नेट ने शेर का ध्यान भटकाने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रैंक्विलाइजर राइफल से उस पर वार करने में उसे मुश्किल होती है। शेर के हमले से बचने के लिए वो एक कार के नीचे छिप जाता है। नोरा, जो अभी भी कार में थी, शेर पर बेहोश करने वाली गोली चलाकर नेट की मदद करती है। सीडेटिव काम करना शुरू कर देता है और शेर लंगड़ाता हुआ चला जाता है। नेट ने मेरेडिथ से कांटेक्ट किया और उसे शेर के लौटने से पहले कार में वापस आने के लिए कहा। जब मेरेडिथ वापस लौटी तो नेट ने मार्टिन के गंभीर घावों का ख्याल रखा और उसे फर्स्ट एड दिया। मार्टिन दर्द से बेहोश हो गया था और उनका मानना था कि शेर ने सोंगा समुदाय पर हमला किया था। उन्हें राहत मिली कि शेर कुछ घंटों के लिए बेहोश और पैरालाइज्ड हो गया था। अनफॉर्चुनेटली उनको ज्यादा देर तक राहत नहीं मिली। रात होते ही शेर पहाड़ी पर फिर से आ गया और सीडेटिव दवाओं का पर उसका कोई असर नहीं लग रहा था। नेट ने अपनी बेटियों को सुरक्षित रहने के लिए कार में ही रहने के लिए कहा और उन्होंने बचे हुए पानी को देर तक बचाने की कोशिश की। वे जानते थे कि मदद के लिए उन्हें कम से कम 20 घंटे इंतजार करना होगा। नोरा ने नेट को याद दिलाया कि वह ऐसे वादे न करे जिन्हें वह पूरा न कर सके, जिसके कारण नेट और मेरिडिथ के बीच बहस शुरू हो गई। नोरा ने उनसे लड़ने के बजाय शेर के हमले से बचने का रास्ता ढूंढने पर ध्यान लगाने के लिए कहा। मार्टिन जाग गया और उसने शेर के बारे में अपनी थ्योरी बताई कि वह दुष्ट हो रहा है और इंसानों पर इसलिए हमला कर रहा है क्योंकि शिकारियों ने उसके झुंड को मार डाला है।
उन्होंने नेट को वार्न किया कि वो कुछ भी लापरवाही न करे जिससे उसकी जान को खतरा हो, क्योंकि बिना हथियारों के जंगली शेर से लड़ना इम्पॉसिबल है। मार्टिन ने नेट के अब तक के कामों के लिए उसकी तारीफ की, जिससे उसे सर्वाइवल के लिए लड़ते रहने के लिए और मोटिवेशन मिला। अंधेरा होने पर नेट और उसके साथियों ने कार में आराम करने की कोशिश की, लेकिन नेट बुरे सपनों से परेशान होकर अचानक जाग गया। उसने मेरेडिथ से अमाली के लिए अपने प्यार के बारे में बात की और अपने छोटे से परिवार के साथ हुई उसकी किसी भी गलती के लिए माफी मांगी। अचानक रेडियो एक्टिव हो गया और शिकारी बहुत सारी गाड़ियों में वहां आ गए। नेट जानता था कि उसे अपने परिवार की रक्षा करने और शिकारियों को रोकने के लिए तुरंत कुछ करना होगा। उसने अपने परिवार को जाने देने के बदले में उन्हें पैसे ऑफर किए, लेकिन जब उन्होंने कार की जांच की तो उन्हें मार्टिन मिला, जिसे उन्होंने एक एंटी पोचर के रूप में पहचान लिया। जवाब में उन्होंने मेरेडिथ और नोरा को हॉस्टेज बनाकर किडनैप करने का फैसला किया। जब कोई उम्मीद नहीं दिख रही थी, तभी एक शेर आ गया और उसने शिकारियों पर हमला कर दिया, जिससे अफरा तफरी मच गई। नेट को भागने का मौका मिला और उसने शिकारियों के ट्रक की चाबियां ढूंढी, लेकिन वो नहीं मिली। निराश होकर उसने शिकारियों की डेड बॉडीज को ढूंढा और उनके पीछे पीछे तब तक चलता रहा जब तक कि वो एक झील तक नहीं पहुंच गया। जब सारी उम्मीद खत्म होती दिख रही थी तो उसके पास मौजूद वॉकी टॉकी में अचानक शोर हुआ, जिससे शेर का ध्यान उस तरफ चला गया। नेट एक पेड़ पर चढ़ गया और शेर का ध्यान भटकाने के लिए उसने एक सांप का इस्तेमाल किया। इस बीच मेरेडिथ और नोरा परेशान हो गए क्योंकि उन्होंने नेट के बारे में कुछ पता नहीं था। जैसे ही शेर ने शिकारियों में से एक को मारा, नेट इस डिस्ट्रैक्शन का फायदा उठाकर पानी में घुस गया। ठीक उसी समय पर नोरा ने पास की कार का हॉर्न बजाया, जिससे शेर का ध्यान भटक गया और नेट को ट्रक की चाबी ढूंढने का मौका मिल गया। हाथ में चाबियां लेकर नेट खतरे को पीछे छोड़ते हुए तेजी से भाग निकला। अनफॉर्चुनेटली शेर ने पीछे मुड़कर मेरेडिथ पर हमला कर दिया, जिससे वो बुरी तरह घायल हो गई। मार्टिन ने उसे और नोरा को भागने का ऑर्डर दिया और जैसे ही कार एक खाई की ओर झुकी, उसने शेर का ध्यान भटकाने की कोशिश की। हालांकि उसके कार में चढ़ने से पहले ही कार खाई में गिर गई। मार्टिन ने अपने साथी को बचाने के लिए लीक हो रहे गैसोलीन से विस्फोट करके खुद को बलिदान कर दिया। नेट ने बहुत दूर से एक बड़े धमाके की आवाज़ सुनी और वह जितनी तेजी से भाग सकता था वहां भागा, जहां उसकी बेटियां और मार्टिन थे। जब वह वहां पहुंचा तो उसे ये देखकर राहत महसूस हुई कि मेरेडिथ और नोरा ठीक थे, लेकिन उसे ये जानकर बहुत दुख हुआ कि मार्टिन की कार एक्सप्लोजन में मौत हो गई। भले ही यह एक भयानक ट्रेजेडी थी, लेकिन वह शुक्रगुजार था कि उसकी बेटी उनके साथ सुरक्षित थी। अगली सुबह नैट और उसकी बेटियां मार्टिन के घर की ओर गए। उन्होंने उसी रास्ते को फॉलो किया जिससे वो पहले गए थे, लेकिन उन्हें कार को छोड़ना पड़ा और पैदल चलना पड़ा क्योंकि उनका फ्यूल खत्म हो गया था। जैसे ही वे पास के एक खाली स्कूल की बिल्डिंग के पास पहुंचे, नैट को मेरेडिथ के घावों के इलाज में मदद के लिए अंदर कुछ पट्टियां और अल्कोहल मिली।
मेरेडिथ की देखभाल करने के बाद नेट ने किसी हथियार या मदद के लिए कॉल करने के लिए उस एरिया की खोजबीन की। अचानक उसने नोरा को डर के मारे चिल्लाते हुए सुना क्योंकि एक शेर स्कूल की बिल्डिंग की ओर उनका पीछा करने लगा था। नेट तुरंत नोरा के पास गया और शेर को डराने के लिए उसने उस पर गोली चला दी। फिर वह मेरेडिथ और नोरा को एक सुरक्षित कमरे में ले गया और उसने प्रॉमिस किया कि वो शेर का ध्यान भटकाने के बाद वापस आएगा। भले ही यह खतरनाक था, लेकिन नेट अपने परिवार को प्रोटेक्ट करने और उन्हें सेफ रखने के लिए डिटरमाइंड था। थोड़ी देर बाद नेट ने स्कूल भवन की सेफ्टी छोड़ दी और शेर को बिल्डिंग से दूर ले जाने की कोशिश करने लगा। जब वह शेर से लड़ रहा था तो ऐसा लग रहा था कि वह जिंदा नहीं बच पाएगा, लेकिन किस्मत से शेरों के झुंड के लीडर ने वहां आकर जंगली शेर को मार डाला, जिससे नेट को भागने का मौका मिल गया। वहां से हटते ही नेट लड़खड़ा गया और बेहोश हो गया, लेकिन किस्मत से बंजी बचे हुए शेरों को कंट्रोल करने और नेट को और अधिक नुकसान से बचाने के लिए ठीक समय पर पहुंच गया। जब मूवी खत्म होती है तो नेट को मोली नाम के एक व्यक्ति के बारे में सपना देखते हुए दिखाया जाता है जो उसे बताता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। जब वह उठता है तो वह खुद को अपनी दोनों बेटियों मेरेडिथ और नोरा के साथ अस्पताल के बिस्तर पर पाता है। वे उसे बताते हैं कि बंजी ने उन्हें कैसे बचाया और उन्हें उसकी बहादुरी और डिटर्मिनेशन पर कितना गर्व है। चुनौतियों और बलिदानों का सामना करने के बावजूद नेट का अपने परिवार के प्रति प्यार और उनकी रक्षा करने की इच्छा ने उन्हें बचा लिया। कुछ समय बाद नेट और बाकी सब अपनी यूनिटी दिखाते हुए साथ में द प्रिजर्व में लौट आए। वो उसकी याद और अपने बंधन का सम्मान करने के लिए अमली के पसंदीदा पेड़ के पास एक नई तस्वीर लेते हैं।